नमस्कार, स्वागत है आपका। आपके साथ मैं आकांक्षा राजपूत। Muzaffarnagar police ने Kanwar Yatra में पहचान छिपाकर दुकान लगाने वालों को दुकान ठेला भोजनालय में अपना ओरिजिनल नाम लिखने के लिए कहा है, ताकि कांवड़ियों में भ्रम की स्थिति पैदा ना हो और कोई विवाद भी ना हो। Muzaffarnagar के कई मुस्लिम दुकानदारों ने इसका पालन शुरू भी कर दिया है, लेकिन AIMIM chief Owaisi ने इसे गलत बताकर इसकी तुलना दक्षिण अफ्रीका के रंगभेद से कर दी है। तो टीएमसी सांसद Mahua Moitra ने इसे संविधान विरोधी बताया है। वहीं Javed Akhtar ने यूपी पुलिस की नाजी जर्मनी से तुलना कर दी है। तो सवाल यही कि आखिरकार नाम छिपाकर क्यों दुकानें चलाई जा रही हैं और इससे ओवैसी को दिक्कत क्या है? क्योंकि अक्सर ऐसा हुआ है कि जब भी कांवड़िए इधर से होकर गुजरते हैं तो वो इस तरह से नाम देकर वहां पर भोजन जरूर ग्रहण कर लेते हैं और फिर बाद में अगर पता चलता है तो फिर उस पर विवाद शुरू हो जाता है।
उत्तर प्रदेश सरकार ने Kanwar Yatra के लिए पूरी तैयारी कर ली है। खुद सीएम योगी तैयारियों को लेकर लगातार निर्देश दे रहे हैं। Muzaffarnagar में दुकानदारों को निर्देश दिया गया है कि वे अपनी पहचान के साथ दुकानदारी करें, यानी सभी दुकानदारों को अपनी दुकान पर नाम का बोर्ड लगाने को कहा गया है। वहीं Muzaffarnagar के एसएसपी का कहना है कि यात्रा के दौरान किसी विवाद से बचने के लिए यह फैसला लिया गया है।
इसमें जितने भी खान पान के दुकानें हैं, चाहे वो होटल, ढाबे, ठेले, जहां से भी कांवड़िए अपनी खाद्य सामग्री खरीद सकते हैं, उन सबको ये निर्देशित किया गया है कि अपने प्रोपराइटर के या काम करने वालों के नाम ज़रूर डिस्प्ले करें। ये इसलिए ज़रूरी है ताकि किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन किसी भी कांवड़िए के अंदर ना रहे।
Muzaffarnagar में Kanwar Yatra के रास्ते पर पड़ने वाले बहुत से मुस्लिम दुकानदारों ने प्रशासन के इस आदेश के बाद बोर्ड लगाने शुरू कर दिए।
ये कावड़ की वजह से ही लिखा गया।
किसने कहा?
ये प्रशासन के ऑर्डर है।
लेकिन इस फैसले पर asaduddin owaisi से लेकर Mahua Moitra तक ने योगी सरकार को घेरा है, तो वहीं कांग्रेस ने भी सरकार पर हमला बोला है।
कांवड़ियों को लेकर के जिस तरह से एक आदेश पारित किया वो गलत है, उचित नहीं है। तकरीर जिला प्रशासन कर रहा है, वो अपनी कमियों को छिपा रहा है।
वहीं बीजेपी ने विपक्षी दलों के आरोपों पर पलटवार किया है।
देखिए, व्यक्ति को जो हो वही दिखना चाहिए और अपनी पहचान छुपाना तो एक धोखा है, झूठ है, फरेब है, षड्यंत्र है। और समाज में झूठ, धोखा और षड्यंत्र की तो कोई जगह नहीं है।
सवाल है कि Kanwar Yatra के रास्ते पर मौजूद दुकानदार प्रशासन के इस फैसले पर किसी तरह का विरोध नहीं जता रहे हैं, तो फिर सियासी दल इस पर सियासत क्यों कर रहे हैं?
उधर akhilesh yadav का भी बयान आया है इस मामले को लेकर। Muzaffarnagar police के निर्देश पर उन्होंने भी सवाल उठा दिए हैं। जिनके नाम गुड्डू, मुन्ना, छोटू हैं, उसके नाम से क्या पता चलेगा? न्यायालय इसका स्वतः संज्ञान ले, शासन प्रशासन की मंशा की जांच हो, जांच कराकर उचित दंड दिया जाए। ऐसे आदेश सामाजिक अपराध है, शांतिपूर्ण माहौल बिगाड़ना चाहते हैं, ये akhilesh yadav की तरफ से आरोप लगाए गए हैं और उन्होंने Muzaffarnagar police के इस तरह के निर्देश पर सवाल उठा दिए हैं और लिखा है कि जिनके नाम गुड्डू, मुन्ना, छोटू हैं, उनके नाम से क्या पता चलेगा? न्यायालय इसका खुद संज्ञान ले, शासन प्रशासन की मंशा की जांच करे और जांच कराकर उचित दंड भी दिया जाए, क्योंकि इस तरह के आदेश सामाजिक अपराध है, शांतिपूर्ण माहौल को ये बिगाड़ना चाहते हैं। इस तरह की बातों का जिक्र किया है akhilesh yadav ने अपने पोस्ट के जरिए। तो अब इस तरह की Muzaffarnagar police के निर्देश के बाद सियासत शुरू हो गई है। दरअसल Muzaffarnagar police की तरफ से निर्देश यही जारी किए गए हैं कि दुकानदार अपनी पहचान ना छिपाएं, जो उनका नाम है उसी से अपनी दुकान चलाएं, क्योंकि विवाद अक्सर देखने को जरूर मिलता है इस तरह के वाक्यों में। उधर Muzaffarnagar police के निर्देश पर Javed Akhtar का बयान भी आया। Javed Akhtar ने नाजी जर्मनी से तुलना कर दी है। नाजी शासन में दुकानों पर निशान लगते थे, मुसलमानों की पहचान को लेकर बोले हैं Javed Akhtar और उन्होंने इस तरह से सवाल उठा दिए हैं और साथ ही पुलिस की तुलना भी Javed Akhtar ने नाजी जर्मनी से कर दी है। लिखा है, नाजी शासन में दुकानों पर निशान लगते थे, मुसलमानों की पहचान को लेकर Javed Akhtar ने इस तरह से सवाल उठा दिए हैं Muzaffarnagar police के निर्देश पर। यह बयान आए Javed Akhtar का और उन्होंने नाजी जर्मनी से इसकी तुलना कर दी है। नाजी शासन में दुकानों पर निशान लगते थे, मुसलमानों की पहचान को लेकर इस बात का जिक्र किया है नाजी अख्तर ने। ये पोस्ट हम आपको दिखा रहे हैं जो Javed Akhtar की तरफ से की गई है और उन्होंने पुलिस के इस निर्देश पर इस तरह से सवाल उठाया है। अक्सर जब भी आप कावड़ मार्ग पर देखेंगे, अगर हरिद्वार की साइड आप जाएंगे तो बीच रास्ते में आपको इसी तरह से कई सारे ऐसे रेस्टोरेंट हैं जो वहां पर अलग अलग नामों से या फिर भगवान के नाम से भी संचालित होते हुए नजर आएंगे। और अब खबर है संभल से, जहां मुस्लिमों के द्वारा संचालित होटल, रेस्टोरेंट और ढाबों के बोर्ड पर होटल संचालक का नाम लिखे जाने के आदेश का मुस्लिम धर्मगुरु ने स्वागत किया है। मुस्लिम धर्मगुरु काजी मगरूब ने कहा है कि होटल, रेस्टोरेंट, ढाबों के बोर्ड पर होटल संचालक का नाम लिखे जाने के निर्देश जायज है। इस्लाम किसी को धोखा देने की इजाजत नहीं देता है।
उसमें स्पष्टता आनी चाहिए। नाम भले उसने शिवा रख दिया, लेकिन उस पर उसके साथ में उसको उसे प्रोपराइटर अपना नाम होना चाहिए, प्रोपराइटर वसीम खान। नाम रखने पर अगर पाबंदी लगती है तो मेरी राय से ये गलत है, क्योंकि अब नाम कुछ भी हो सकते हैं। अगर आप नाम धोखा देने के उद्देश्य से रखते हैं तो ये वाकई गलत।
चूँकि उत्तर प्रदेश एक बड़ा सूबा है, यहाँ बड़ी आबादी है और Kanwar Yatra पूरे एक महीना निकलेगी और इस मामले को लेकर के हमेशा एक तनाव बना रहता है और जगह जगह विवादों के और तनाज़ात के वाक़यात सामने आते हैं। तो पहले से तमाम हालात को, तमाम मामलात को दुरुस्त कर लिया जाए और हिंदू मुस्लिम टकराव न हो, भाईचारा कायम रहे, तो इस तरह की मामूलात से, इस तरह के कामों से कोई हर्ज मुज़ाक़ा नहीं है।
तो देखिए, इसी तरह से कुछ ऐसे मुस्लिम धर्मगुरु हैं जो इस आदेश का पालन कर रहे हैं, लेकिन वहीं कुछ ऐसे नेता भी हैं जो इस आदेश पर सवाल उठा रहे हैं Muzaffarnagar police के, चाहे इसमें asaduddin owaisi की बात की जाए या फिर akhilesh yadav की बात की जाए। उधर इसको लेकर रेहड़ी वालों का क्या कुछ कहना है आपको वो भी सुनवा देते हैं।
किसने कहा?
स्टेडियम चौकी वालों ने।
इन्होंने, पुलिस वालों ने
क्या कहा?
तो अभी आप सुन रहे थे यहाँ पर कुछ रेहड़ी वाले, और साथ ही आपको ये भी बता दें कि अब इस मामले को लेकर सियासत भी शुरू हो चुकी है। akhilesh yadav ने सवाल उठा दिए हैं तो साथ साथ asaduddin owaisi की तरफ से भी सवाल उठाए गए हैं, क्योंकि Muzaffarnagar police की तरफ से यह आदेश जारी कर दिया गया है कि आप अपनी पहचान ना छिपाएं, जो आपका नाम है आप उसी से अपना ढाबा चलाएं। इस वक्त हमारे सहयोगी मयूर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मयूर का सीधा रुख कर लेते हैं। मयूर, इस तरह के वाक्य और इस तरह के विवाद हमने अक्सर देखे हैं, खासतौर पर अगर Kanwar Yatra की बात करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि भगवान भोलेनाथ के जो भक्त हैं वो ढाबे के नाम को देखते ही वहां पर पहुंचते हैं और बाद में जब पता चलता है तो विवाद होता है। तो जाहिर सी बात है कि Muzaffarnagar police का ये जो निर्देश है वो जायज भी है, लेकिन सियासत होना भी लाजमी है और इसीलिए akhilesh yadav ने भी अब सवाल उठा दिया asaduddin owaisi के बाद।
देखिए, 15 दिन पहले ये पूरा मामला सामने आया था, जब बिजनौर हो, सहारनपुर हो या फिर Muzaffarnagar हो, वहां पर जो हाईवे हैं वहां पर तमाम ऐसे होटल्स थे, रेस्टोरेंट थे, ढाबे थे, दुकानें थी जिसमें उसका ओनर तो मुस्लिम था उसके, लेकिन नाम हिंदू देवी देवताओं के नाम पर थे। जब ये मामला उजागर हुआ, मंत्री कपिल देव अग्रवाल वहां पर पहुंचते हैं, निर्देश देते हैं कि इस तरीके से ये सारी चीजें नहीं हो पाएंगी, असली जो नाम है उस नाम से अपनी दुकान आपको चलानी पड़ेगी। तो अब चूंकि Kanwar Yatra शुरू होने वाली है, ये धार्मिक यात्रा होती है, पवित्र यात्रा होती है, तो ऐसे में मुख्यमंत्री के भी निर्देश हैं जारी हुए थे कि इस तरीके की चीजें ना हो, इसको ध्यान में रखा जाए। लेकिन Muzaffarnagar police ने सबसे पहले इस मामले में स्टैंड लिया और सभी उन दुकानदारों को निर्देशित किया जो आपका असली नाम है वो आप रखिए, अपनी पहचान मत छुपाइए। ये सीधा सा साफ सुथरा एक निर्देश है, इसमें कुछ भी गलत बात किसी से नहीं कही गई। लेकिन अब पॉलिटिक्स इस पर हो रही है। akhilesh yadav ने एक्स पर पोस्ट किया, कहा कि अगर किसी का नाम गुड्डू, मुन्ना या बबलू हो, जो कि हिंदू मुसलमान दोनों के होते हैं, तो इस स्थिति में वो क्या करेगा। तो कोर्ट इस मामले को स्वतः संज्ञान में ले और जो धार्मिक मतभेद फैलाने का प्रयास किया जा रहा है ये चीजें ना हो, ऐसी बात akhilesh yadav कह रहे हैं, उनकी तरफ से पोस्ट किया गया है। लेकिन Muzaffarnagar police ने, क्योंकि हिदायत के तौर पर इसके पहले भी इसको लेकर विवाद हुआ था कि गलत नामों से किसी को कोई सामग्री ना बेचा जाए, जिसको जो अच्छा लगेगा उसकी दुकान पर वो जाके लेगा, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। तो ऐसे में ये धार्मिक यात्रा है, क्योंकि Kanwar Yatra जब होती है हमने देखा है कई बार हिंसा की स्थिति बन जाती है, खासतौर पर पश्चिमी यूपी के तमाम ऐसे जिले हैं जहां पर कुछ वाद विवाद भी देखने को मिला है। तो पहले से तैयारी करके अगर रखी जाए तो इसमें क्या गलत होगा। तो ये तमाम सारी बातें हैं जिसको ध्यान में रख के ये फैसला लिया गया और उसका कुछ मुस्लिम धर्मगुरुओं ने स्वागत किया है, कुछ उसका विरोध कर रहे हैं। लेकिन अब akhilesh yadav के पोस्ट ने इसको और तूल पकड़ा दिया है।
बिल्कुल मयूर, क्योंकि इससे पहले भी आपने भी अभी जिस तरह कई विवादों का जिक्र किया और वाकई ये लाजमी सी भी बात है कि अगर आपका जो रियल नेम है आप उसी से दुकान संचालित करेंगे तो ये लोगों के साथ धोखा नहीं होगा और इस तरह की चीजें इन पर सियासत भी नहीं होनी चाहिए। शायद ये बात akhilesh yadav को भी समझने की जरूरत है, asaduddin owaisi को भी समझने की जरूरत है, क्योंकि ये लोगों की भावना से जुड़े हुए मुद्दे होते हैं और इसीलिए इस तरह की चीजें होती हैं, इसी तरह से वाद विवाद सामने आ जाते हैं।
हाँ बिल्कुल, देखिए चाहे राज्य सरकार हो उत्तर प्रदेश की या केंद्र सरकार हो, जब भी धर्म से जुड़े हुए कोई मामले सामने आते हैं उस पर लेकर कोई कड़ा फैसला लिया जाता है, कोई लाग लपेट नहीं की जाती, सीधा सीधा कोई फैसला लिया जाता है तो विपक्ष को उस पर मौका मिलता है अपना जो वोट बैंक है उसको साधने का, कहीं ना कहीं एक पक्ष को खुश करने का। शायद यही वजह है कि एक मौका फिर से उत्तर प्रदेश में Muzaffarnagar के जरिए समाजवादी पार्टी को मिल रहा है। तो akhilesh yadav उस पर पोस्ट कर रहे हैं कि जिनके नाम।
ठीक है, बीजेपी एमएलए नंदकिशोर गुर्जर जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। बहुत स्वागत है सर आपका। सर क्या कहेंगे आप, क्योंकि इस तरह से कई हमने पहले भी मामले देखे कि ढाबे संचालित रहते, रेस्टोरेंट संचालित रहते हैं, Muzaffarnagar से होकर अगर हरिद्वार की तरफ जाते हैं कांवड़ यात्री और अब खुद Muzaffarnagar police की तरफ से निर्देश जारी किए गए हैं तो सियासत हो गई है इस पर शुरू। asaduddin owaisi सवाल उठा रहे हैं, akhilesh yadav भी इस आदेश पर सवाल उठा रहे हैं, आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये जो सब लोग हैं, ये कहीं ना कहीं जितने भी बोल रहे हैं ये आईएसआई के एजेंट हैं। ये कोई कितना शर्मनाक बात है, इसमें बयान देने की बात कहाँ से आ जाती है? एक बात बताइए, वहाँ कल आतंकवादी जो घटनाएं बढ़ी हैं इस तरह से, कांवड़िया वहां से निकलते हैं लाखों करोड़ों की संख्या में, केवल 30 लाख कांवड़िया पूरा महादेव में आते हैं। तो अगर वहां नाम लिखा उनका आइडेंटिफिकेशन कर रहे हैं तो ये थोड़ी है कि हिंदू अपना नाम ना लिखें। वो हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई, इससे क्या मतलब है? केवल पहचान के लिए नाम लिखना, उनका पास उनका आधार कार्ड है नहीं है, तो ये तो पुलिस का काम सराहनीय है, जिससे कि कोई घटना इस तरह की ना हो, कोई वहां रेहड़ी लगा करके और कोई आतंकवादी वहां बम रखे और रात में बम फेंक दे, दिन में फेंक दे और कोई घटना घट जाए तो फिर इनको मुद्दा मिल जाएगी, सुरक्षा व्यवस्था चौपट हो गई है। तो ये तो शर्मनाक और दुर्भाग्यपूर्ण बयान है जिसका भी है। और नाजी काल की जो बात कर रहे हैं Javed Akhtar,
तो क्या आपको नहीं लगता कि हर एक दल को इसमें सपोर्ट करने की जरूरत है, क्योंकि एक तरीके से धोखा भी है ये, इस तरह से नाम छिपाकर अपनी दुकानें संचालित करना? क्या ऐसा है क्या कि akhilesh yadav इस मुद्दे को लेकर भी रोटियां सेक रहे हैं, सिर्फ सियासत चमका रहे हैं?
देखिए बात akhilesh yadav जी की और Javed Akhtar जी की नहीं है, और भी चाहे ओवैसी हैं या इस तरह के जो लोग हैं, हम बता रहे हैं ना कि इनकी जांच कर ली जाए वो विषय अलग हो जाएगा। कितनी बड़ी फंडिंग बाहर से हुई है माने मोदी जी को हराने के लिए, ये उनके एजेंट के रूप में बोलते हैं, जितना इनको कहा जाता है उतने बोलते हैं। मतलब पुलिस किसी की पहचान अगर बना रही है, भले वहां से कोई दूसरे धर्म के अगर मुस्लिम निकलेंगे तो क्या हिंदू को नुकसान नहीं होगा उसमें? तो ये सब बात बेकार की बातें हैं। पुलिस ने एक शानदार काम किया है और इन लोगों की जितनी निंदा की जाए वो कम है, इसलिए लोग समाप्त हो चुके हैं।
ठीक है नंदकिशोर जी, बहुत शुक्रिया आपका। तो देखिए, अब इसी तरह से इस मुद्दे को लेकर चाहे बीजेपी की बात की जाए तो बीजेपी अपना पक्ष रख रही है, लेकिन अगर समाजवादी पार्टी की बात करें, AIMIM की बात करें या विपक्षी जो दल है उनकी बात की जाए तो वो इस पर अब सवाल उठा रहे हैं और कहीं ना कहीं Muzaffarnagar police के इस निर्देश को लेकर पुलिस को घेरने की कोशिश की जा रही है। और वाकई सवाल यही उठता है कि आखिरकार इसमें गलत क्या है, आप पहचान अपनी क्यों छिपा रहे हैं? और अगर इस तरह पहचान छिपाकर इस तरह से रेस्टोरेंट संचालित किए जाते हैं तो क्या ये धोखा नहीं है क्या? ये एक बड़ा सवाल उठ रहा है। और वैसे भी मयूर, अगर इस बात का स्वागत कर रहे हैं सभी रेस्टोरेंट संचालक वहां पर, तो इसमें दिक्कत भी क्या है, ये एक बड़ा सवाल है। क्योंकि आप वहां पर कई सारे रेस्टोरेंट चालक से आप जो हमारे सहयोगी उन्होंने भी बातचीत की तो उन्होंने भी इस बात का जिक्र किया कि ठीक है, हम इस निर्देश का पालन जरूर करेंगे, और उन्होंने तो ऐसा कार्य भी शुरू कर दिया है।
देखिए, ये बात क्यों निकल कर आई ये समझने वाली बात है। सभी को हक है कि वो अपनी दुकानों पे अपना नाम लिखाए, प्रोपराइटर का नाम लिखाए। और सवाल ये खड़ा होता है कि अगर वो मुस्लिम धर्म के हैं तो वो जय माता दी के नाम से, जय बालाजी सरकार के नाम से, इस तरीके से भगवान के नाम से और हिंदू नामों से उन्होंने उन दुकानों का नाम क्यों रखा, सवाल सबसे पहले ये खड़ा होता है। तो जब उनसे पूछताछ की गई तो कई सारी बातें निकल के आई कि जैसे आमतौर पर जो तमाम यात्री होते हैं जो जाते हैं या फिर तमाम हिंदू धर्म के लोग होते हैं, वो दुकान का नाम देखते हैं और कहते हैं कि ये हिंदू की है, मुस्लिम की है, तो वो डिसाइड करते हैं कि उन्हें कहाँ खाना है। लेकिन अगर आप जानबूझ के अपना नाम गलत कर रहे हैं तो ये आप कहीं ना कहीं छलावा कर रहे हैं। उसके बाद से ही ये मामला निकल के आया। मंत्री कपिल देव अग्रवाल ने इस पर एक्शन लेने की बात कही। इसके बाद से अब क्योंकि Kanwar Yatra निकालनी है, ये धार्मिक और पवित्र यात्रा है, तो इसमें किसी तरीके का किसी के धर्म के साथ खिलवाड़ ना हो और नाम बदल के काम आप ना करें, इसको लेकर एक सीधा सा साफ सुथरा निर्देश है जिसका पालन वहां पर लोग कर भी रहे हैं। उनका कहना है कि बिल्कुल हम अपना नाम वहां पर चेंज करेंगे, लेकिन अब क्योंकि इस मामले को तूल पकड़ाया जा रहा है, इसमें धार्मिक मतभेद फैलाने की बात कही जा रही है, तो ये एंगल देना ये एक पॉलिटिकल एंगल है। लेकिन सच्चाई ये है कि लोग निर्देश को मान रहे हैं और अपने नाम चेंज कर रहे हैं वहां पे।
ठीक है, तो देखिए वाकई कुछ ऐसी तस्वीर दिख रही है यहां से कि लोग इस निर्देश का पालन करते हुए जरूर नजर आ रहे हैं अगर Muzaffarnagar police ने कहा है। लेकिन अब मयूर, अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो कई ऐसे विपक्षी नेता भी हैं। अभी हाल ही में हमने बयान सुना था राशिद अलवी का, वो इस बात का जिक्र कर रहे थे कि कलावा तो दरगाह पर मुस्लिम भी पहनते हैं, फिर बीजेपी को कहीं ना कहीं इससे जोड़ दिया जाता है। अगर पुलिस निर्देश देती है कि बीजेपी का मकसद ही यही है कि वोट की राजनीति करे या फिर नफरत फैलाए, लेकिन किसका एजेंडा क्या है इस तरह के निर्देश के बाद यह भी क्लियर हो जाता है, चाहे वो विपक्ष हो या फिर सत्ता पक्ष हो।
और देखिए, एक बात समझने वाली है, अगर बीजेपी की बात करें या फिर उत्तर प्रदेश।
ठीक है, मैं आपके पास लौट रही हूं। समाजवादी पार्टी से प्रवक्ता उदयवीर सिंह जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए। उदयवीर जी, बहुत स्वागत है आपका। अगर अपने ही नाम से, अपने ही जो पहचान है उससे अगर दुकानें संचालित की जाएं तो क्या इससे दिक्कत होनी चाहिए क्या?
कि दिक्कत किसको है?
हाँ
हर व्यक्ति स्वतंत्रता से अपने हिसाब से अपना काम कर रहा है और Kanwar Yatra हर साल निकलती है, कोई नई चीज नहीं है।
हाँ, हम्म
तो और ये सरकार भी 8वें साल में, 7 साल ये भी Kanwar Yatra निकलवा चुकी है।
हम्म हाँ,
तो ये तो योगी सरकार के अधिकारी बताएंगे कि उन्हें रोज रोज नए नए परंपराओं को तोड़ने वाले नए नए फरमान देने की जरूरत क्यों पड़ती है।
हम्म। उदयवीर जी, क्या भगवान के नाम से दुकानें संचालित करना, जो वहां पर कुछ मुस्लिम दुकानदार हैं वो अपने नाम बदलकर दुकानें वहां पर चला रहे हैं, आप इस चीज को सही मानते हैं कि भगवान के नाम पर वो अपनी दुकानें संचालित कर रहे हैं?
ये सवाल विपक्ष ने थोड़ा उठाया है।
क्योंकि बाद में जब उन्हें पता चलता है, जो श्रद्धालु वहां पर उस रास्ते से होकर गुजर रहे हैं Kanwar Yatra के लिए, उन्हें पता चलता है तो फिर विवाद होता है। क्या आप इस चीज को जायज मानते हैं?
भगवान तो सबके हैं ना, और अगर कोई कानून बनना है तो सबके लिए बन जाना चाहिए।
हाँ,
वो Kanwar Yatra में ही क्यों याद आता है?
हाँ,
घुमा फिरा के देखिए, मुद्दा एक ही है कि न कोई काम करना है, न कोई विकास करना है, न किसी को रोजगार देना है, न किसी किसान नौजवान की बात करनी है। घुमा फिरा के बातों को जाति धर्म पे लाना है। अब ये जो भारतीय जनता पार्टी की बीमारी थी, उसकी मानसिकता अधिकारियों में भी घुस गई है। वो बार बार हर चीज को इसी तरह लाने की कोशिश करते हैं।
तो आप इस निर्देश का समर्थन नहीं करते जो Muzaffarnagar police की तरफ से जारी किया गया है?
7 साल में
आपको नहीं लगता कि अपनी पहचान छिपाकर जो लोग यहां पर दुकानें संचालित कर रहे हैं वो धोखा दे रहे हैं लोगों को?
अरे नाम रखने में क्या नाम है, कोई हर आदमी कुछ किसी तरह कैसे कैसे नाम रखते हैं। हिंदू, मुझे तो हिंदू होते हुए मुझे गर्व होता है कि मेरे धर्म को, मेरे भगवान को लोग स्वीकार करते हैं। कोई चोरी का काम थोड़े कर रहे हैं जो नाम छिपा के कर रहे हैं।
सर बात
कोई चोरी का काम हो रहा है क्या? कोई दो नंबर का काम हो रहा है क्या?
ठीक है, मैं आपके पास अभी लौट रही हूं। देखिए, अब इस तरह से अभी आपने समाजवादी पार्टी के नेता जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें भी आप सुन रहे हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि दिक्कत क्या है इसमें, नाम तो कुछ भी रखा जा सकता है। सुब्रत पाठक इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, बीजेपी नेता। सुब्रत पाठक जी, बहुत स्वागत है आपका। क्या कहेंगे आप Muzaffarnagar police के निर्देश पर, और साथ ही akhilesh yadav ने सवाल उठा दिए निर्देश पर, क्या कहेंगे आप?
नहीं तो इसमें गलत क्या है? और akhilesh yadav सवाल उठाएंगे, स्वाभाविक है, वो तो वोट बैंक की राजनीति कर रहे हैं।
हाँ।
तो जब वोट बैंक की राजनीति करते हैं तो स्वाभाविक है उसका विरोध तो कर नहीं पाएंगे। तो कुल मिलाकर विषय ये है कि भाई जब कांवड़ की यात्रा जो निकलती है तो मेन सावन में, सावन जो है बहुत पवित्र त्योहार होता है और इसमें आप सावन में लोग अपना व्रत रहते हैं, कोई मांसाहारी लोग होते हैं वो मांस भी नहीं खाते हैं, तो कुल मिलाकर सब त्याग कर देते हैं।
हम्म हम्म
तो उसके बावजूद भी सावन में इस प्रकार जब वो जाएंगे और रास्ते में यदि कोई इस प्रकार के लोग हैं तो स्वाभाविक रूप से आप देखो कि कई बार देखने को आता है कि एक संप्रदाय विशेष के लोग वो कुछ भी बनाते हैं तो उसमें थूकते हैं, रोटी बनाते हैं तो उसमें थूकते हैं, खाना बनाते हैं तो उसमें थूकते हैं, और फल बेचते हैं तो उसमें थूकते हैं।
हम्म हम्म
तो ऐसे लोगों को अगर वो अपना नाम अगर ओपन करेंगे, यदि कोई कुछ खरीदेगा वहां से तो स्वाभाविक है अपने कम से कम जानकारी तो रहेगी।
सुब्रत जी, हमारे साथ उदयवीर सिंह जी जुड़े हुए हैं। अभी मैंने उनसे भी यही सवाल किया कि इस आदेश को लेकर आपको दिक्कत क्या है, तो वो ये कह रहे हैं कि कोई किसी भी नाम से अपनी दुकान को संचालित करे, इसमें फिर दिक्कत क्या है? सुब्रत जी।
अब हर जगह जिहाद थोड़े ना चलेगा, उनने कहीं लैंड जिहाद, कहीं लव जिहाद, उसके बाद अब इसमें भी जिहाद, तो हर जगह नहीं चलेगा ना। और भाजपा की सरकार में हम चलने भी नहीं देंगे।
उदयवीर जी, आप जल्दी से जवाब दीजिए उनकी बातों का। और उन्होंने अभी एक और बात का जिक्र किया कि जो श्रद्धालु Kanwar Yatra में जाते हैं उनका व्रत भी होता है और उसी जगह पर नॉनवेज बनता है और उसी जगह पर वेज बनता है, फिर परोस दिया जाता है, लोगों को इस बात का अंदेशा तक नहीं होता। क्या ये सही है क्या उदयवीर जी? मैं उनका वापस से रुख करूंगी। सुब्रत पाठक जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। सुब्रत पाठक जी, निर्देश Muzaffarnagar police का है, लेकिन फिर इससे बीजेपी को भी जोड़ दिया जाता है। अभी कई ऐसे विपक्षी नेता हैं जिनके बयान हम सुन रहे हैं, चाहे ओवैसी की मैं बात कर लूं, Javed Akhtar है उनका भी बयान आया, राशिद अल्वी उनका भी बयान आया, तो सब यही कहते हैं कि बीजेपी नफरत की राजनीति कर रही है। और इस तरह के आदेश पिछले कई सालों से क्यों नहीं याद आया बीजेपी को ये, या फिर प्रशासन को ये पिछले कई सालों से याद क्यों नहीं आया? इसी बार क्या हुआ अचानक से ऐसा?
नहीं, तुम अगर अपने आस्था के प्रति यदि कट्टर हो तो वो नफरत नहीं है। अब हम अपनी आस्था के प्रति यदि हमारा यदि झुकाव है तो हम कट्टर हैं, तो कहा अगर ऐसे कट्टरता है तो हाँ ठीक है, कट्टरता ठीक है, इसमें बुराई क्या है भाई, क्या बुराई है? तुम्हारे कोई देवी देवता के लिए अपमान, तुम्हारी देवी तो होती ही नहीं है, तुम्हारे देवता का कोई अपमान कर देगा तुम उसका सर काट ले जाओगे, और हम अगर अपने देवता के अपमान के खिलाफ बोल देंगे तो हम कट्टर हैं, तो हम कट्टर रहेंगे ही। तो ये देखो, ये सब बातें नहीं है। तो वो हमने कहा ना, ये कुल मिलाकर ये वोट की राजनीति है, वोट को लेकर ये सरेंडर करने वाले लोग हैं। और यही कारण था कि इनके समय पर वोट की राजनीति करते हुए संरक्षण मिलता था, जिस कारण से उत्तर प्रदेश में मुस्लिम माफिया हावी था। उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से गांव-गांव दंगे होते थे, तो ये सब होता ही था और आज नहीं हो पा रहा है तो वही छटपटाहट है। थोड़ा सा समाजवादी पार्टी मजबूत क्या दिखी, आप देखो अभी किस प्रकार से नारे लगने लगे, अभी जो मुहर्रम के जो जुलूस निकले हैं जगह जगह ताजिया के किस प्रकार से नारे लगाए गए हैं। तो देखो ऐसा नहीं है, सब देख रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी इन लोगों को समझ में आना चाहिए कि सरकार भारतीय जनता पार्टी की है।
ठीक है सुब्रत पाठक जी, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और साथ ही इस मामले में बीजेपी नेता सिद्धार्थनाथ सिंह का क्या कुछ कहना है, आप वो भी सुनिए।
आप क्या कहना चाहते हैं कि टीचर्स के प्रति हमारी सहानुभूति नहीं होनी चाहिए? आपका तो बयान ये है अखिलेश जी, तो आप ये चाह रहे हैं कि टीचर्स के प्रति सहानुभूति नहीं होनी चाहिए, उनको हम कठिनाइयां और देते रहें, या आप जिस प्रकार से देते रहे वही परंपरा उत्तर प्रदेश में चलती रहे, तो क्या अखिलेश जी हमें ये करना चाहिए? भारतीय जनता पार्टी गरीबों की, युवाओं की, विद्यार्थियों की या महिलाओं की, किसानों की, जो अध्यापक हैं, लॉयर्स हैं, ये उसकी सरकार है।
तो देखिए, अब चाहे सत्ता पक्ष हो या फिर विपक्ष हो, सभी के अपने अपने इस मामले को लेकर बयान है, लेकिन फिलहाल सियासत होती हुई जरूर नजर आ रही है। अगर ग्राउंड पर आप हकीकत को समझेंगे तो वहां पर जो दुकान चला रहे हैं कुछ मुस्लिम दुकानदार या जिनके रेस्टोरेंट है, हालांकि उन्होंने इस आदेश का पालन भी शुरू कर दिया है, लेकिन सियासत अपनी जगह है। विपक्ष को अब एक मुद्दा मिल गया है और इसी मुद्दे को लेकर विपक्ष अब बीजेपी को घेरने की कोशिश कर रहा है। लेकिन फिलहाल अगर ग्राउंड पर सिचुएशन को आप देखेंगे तो यहां पर जो तमाम दुकानदार हैं उन्होंने अब इसका धीरे धीरे पालन शुरू कर दिया है, जो Muzaffarnagar police की तरफ से निर्देश जारी किए गए हैं।